गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम क्लास थर्ड में व्याकरण का पाठ सात पढ़ेंगे, जिसका नाम है वचन। तो देखिए, दिए गए शब्दों को ध्यान से पढ़ो तथा चित्रों को देखो। तो ये पहला पिक्चर हम देख सकते हैं, आँख का है, और दूसरा पिक्चर इसमें कई सारी आँखें नज़र आ रही हैं। पहले पिक्चर में एक घोड़ा है और दूसरे पिक्चर में <clears throat> कई सारे घोड़े हैं, तीन घोड़े हैं। तो देखिए, आँख तथा घोड़ा कहने से उनकी एक संख्या का बोध होता है और आँखें और घोड़े कहने से उनकी अनेक संख्या का बोध होता है। जैसे हमने यहाँ लिखा भी हुआ है, आँख, आँखें, घोड़ा, घोड़े। फिर देखिए, वचन होता क्या है? शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक संख्या होने का बोध होता है, उसे हम वचन कहते हैं। जैसे बच्चा, बच्चे, एक है तो बच्चा, एक से ज़्यादा है तो बच्चे, गाय गाय, एक है तो गाय और एक से ज़्यादा है तो गाय। वचन के भेद तो वचन के दो भेद होते हैं या दो अंग होते हैं। नंबर वन एक वचन और नंबर टू बहुवचन। फिर इसके बाद देखिए एक वचन एक वचन क्या होता है देखिए ज़रा। वचन के होते दो प्रकार, एक अनेक पर करो विचार। तो देखिए एक वच, यानी वचन दो प्रकार के होते हैं, एक अनेक देख करके हमें इनका पता चलता है कोई चीज़ एक है या अनेक है। तो देखिए एक वचन क्या है, शब्द के जिस रूप से उसकी एक संख्या का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं, जैसे लड़का, तारा, नदी आदि। बहुवचन कैसे कहते हैं? तो देखिए शब्द के जिस रूप से उसकी एक से अधिक संख्या का बोध होता है वहाँ पर बहु, उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे लड़के, नदियाँ, चूहे, बकरियाँ आदि। फिर यहाँ पर कुछ ध्यान देने वाली बातें हैं, जैसे देखिए व्यक्तिवाचक तथा भाववाचक संज्ञा सदैव एक वचन में प्रयुक्त होते हैं, यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा वाले शब्द और भाववाचक संज्ञा वाले शब्द हमेशा एक वचन में ही प्रयोग होते हैं। प्राण, दर्शन, केश, अश्रु, बाल, लोग, होश, तो ये शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयोग होते हैं। <clears throat> मतलब इनका कोई भी एक वच, कभी भी ये एक वचन में इस्तेमाल नहीं किए जाते। इसी तरह से दूध, पानी, तेल, वर्षा, आकाश, तो ये शब्द हमेशा एक वचन में प्रयोग होते हैं, यानी कभी भी इनका बहुवचन में प्रयोग नहीं किया जाता। ऐसे देखिए कुछ शब्दों के दोनों वचनों में समान रूप होते हैं, जैसे मनुष्य, पक्षी, यानी एक वचन में भी यही रहता है और बहुवचन में भी, विद्यार्थी, भाई, बालक आदि। इनमें इनके एक वचन या बहुवचन होने की पहचान वाक्य में इनकी क्रिया से होती है, यानी क्रिया देख करके हम जान पाते हैं कि एक होता है या एक से ज़्यादा है। तो देखिए एक वचन से बहुवचन बनाने की विधियाँ, तो सबसे पहली है छोटे अ की मात्रा के स्थान पर ए मात्रा लगा करके, जैसे देखिए कलम कलमें, रात रातें, चाल चालें, बहन बहनें, बात बातें, टांग टांगें, गाय गायें, पुस्तक पुस्तकें। इस तरह से दूसरा देखिए बड़े आ की मात्रा के स्थान पर एक ही मात्रा लगाकर, तो देखिए बेटा का बेटे, लड़का का लड़के, चूहा का चूहे, बच्चा का बच्चे, लोटा का लोटे, पंखा का पंखे, मेला का मेले, केला का केले। फिर इसके बाद देखिए आ की मात्रा के आगे ए जोड़कर माता का माताएं, कला का कलाएँ, सभा का सभाएँ, पाठशाला का पाठशालाएँ, कन्या का कन्याएँ, माला का मालाएँ, रेखा का रेखाएँ, बाला का रेखाएँ, बालाएँ। फिर इस तरह से यहाँ पर है, जिन शब्दों के अंत में या होता है उसमें या के ऊपर चंद्र बिंदु लगाकर, जैसे देखिए चिड़िया, एक है तो चिड़िया और एक से ज़्यादा हो जाएँगी तो चिड़ियाँ, तो चंद्र बिंदु लगा। डिबिया का टिबियाँ, चूहिया का चूहियाँ, बुढ़िया का बुढ़िया, गुड़िया का गुड़िया, बिटिया का बिटियाँ। फिर देखिए जिन शब्दों के अंत में ई की मात्रा होती है उनके आगे या जोड़ करके, छोटी ई की मात्रा होती है उनके आगे या जोड़ करके स्त्रीलिंग शब्दों में, तो देखिए गति गतियाँ, तिथि तिथियाँ, पंक्ति पंक्तियाँ, जाति जातियाँ, मणि मणियाँ, रीति रीतियाँ। फिर इसके बाद देखिए बड़ी ई की मात्रा के स्थान पर छोटी ई की मात्रा लगाकर तथा अंत में यहाँ जोड़कर, तो देखिए रानी <clears throat> रानियाँ, स्त्री स्त्रियाँ, यहाँ आप देख सकते हैं बड़ी ई की मात्रा को छोटी ई की मात्रा में बदला गया है। ऐसे तितली तितलियाँ, तो यहाँ पर भी बड़ी ई की जो मात्रा थी यहाँ पर वो छोटी ई में बदल गई। नारी का नारियाँ, कॉपी का कॉपियाँ, मछली का मछलियाँ। <clears throat> कई शब्द बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं, जैसे उसके आँसू रुकते ही नहीं थे, आज आपके दर्शन हुए, उसने हस्ताक्षर किए कर दिए। फिर देखिए किसी व्यक्ति को आदर देने के लिए भी बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए पिताजी आ रहे हैं, नेताजी बोल रहे हैं, शास्त्री जी महान थे, एक ही व्यक्ति हैं ये, लेकिन फिर भी हम आदर देने के लिए बहुवचन के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं इनको। कई शब्द एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं। जनता बड़ी चली आ रही है, जनता में वैसे बहुत सारे लोग होते हैं लेकिन फिर भी एक वचन में इस्तेमाल होता है। बहुत तेज़ वर्षा हो रही है, बहुत तेज़ बारिश हो रही है, खूब सारी हो रही है, लेकिन फिर भी हो रही है लिख रहे हैं, हो रही है नहीं लिख रहे हैं हम। तो देखिए चारों ओर पानी भर गया, पानी भर गए नहीं कहते, भर गया कहते हैं, तो इसलिए ये हमेशा एक वचन में ही प्रयोग किया जाता है। फिर देखिए इसकी एक्सरसाइज, तो सबसे पहले यहाँ दिए हैं क्वेश्चन आंसर, तीन प्रश्न हैं यहाँ पर, तो मैंने इनको यहाँ सॉल्व करके इस तरह रखा है। तो देखिए वचन किसे कहते हैं, तो शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक संख्या होने का बोध हो उसे वचन कहते हैं। जैसे लड़का, लड़के, लड़का है तो एक, लड़के हैं तो अनेक। फिर देखिए प्रश्न टू है, वचन के कितने भेद होते हैं, उदाहरण देकर बताओ। तो वचन के दो भेद होते हैं। नंबर वन एक वचन जैसे लड़का तारा, नंबर टू बहुवचन जैसे लड़के तारे। हम्म फिर इसके बाद तीसरा प्रश्न है आपका, एक वचन और बहुवचन में अंतर स्पष्ट कीजिए। जब भी किसी चीज़ का डिफरेंस बताते हैं तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले लिखते हैं किसका डिफरेंस है, तो एक वचन और बहुवचन में अंतर। पहले हमने ये हेडिंग डाला, फिर एक साइड हम एक वचन को डिफाइन करेंगे, उसकी डेफिनेशन लिखेंगे, और दूसरी साइड हम बहुवचन की परिभाषा लिखेंगे।
तो देखिए, एक वचन क्या होता है? तो शब्द के जिस रूप से उसकी एक संख्या का बोध हो, उसे एक वचन कहते हैं, जैसे लड़का, तारा आदि। अब बहुवचन कैसे कहते हैं, वो इसके सामने यहाँ लिखेंगे। तो शब्द के जिस रूप से उसकी एक से अधिक संख्या का बोध हो, उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे लड़के, तारे आदि। फिर इसके बाद इसकी आगे की एक्सरसाइज पर आ जाते हैं। तो यहाँ देखिए, दूसरा है इसमें दिए गए शब्दों के बहुवचन रूप लिखो। रानी का हो जाएगा रानियाँ, तिथि का हो जाएगा तिथियाँ, बेटा का बेटे, चिड़िया का चिड़िया, सभा का सभाएँ। फिर इसके बाद देखिए, सही शब्द छांट कर रिक्त स्थान भरो। तो डैश खेल रहा था तो लड़का खेल रहा था या लड़के खेल रहे, लड़के खेल रहा था तो लड़के तो खेल रहा था, आएगा नहीं, रहा था है यानी एक जन तो लड़का आएगा यहाँ पर। फूलों पर डैश मंडरा रहे थे, मंडरा रहे थे मतलब कई सारे हैं तो भंवरा नहीं आएगा, भंवरे आएगा। कल की डैश अंधेरी थी अंधेरी थी मतलब एक वचन आएगा यहाँ, रात, रातें तो नहीं होगा, अंधेरी थी। तालाब में डैश तैर रही थी, तैर रही थी मतलब कई सारी, तो मछलियाँ आएगा यहाँ पर। महानगरों में डैश साफ सुथरी रहती हैं हैं बिंदी लगा हुआ है, इसका मतलब बहुवचन है तो यहाँ सड़कें आएगा। फिर देखिए <clears throat> राइट रॉन्ग लगाने हैं आपको तो भाववाचक संज्ञा शब्द सदैव एक वचन में प्रयोग होते हैं तो सही है, हमने पढ़ा था व्यक्तिवाचक और भाववाचक संज्ञा शब्द हमेशा एक वचन में प्रयोग होते हैं। कुछ शब्दों के बहुवचन रूप की पहचान उनकी क्रिया से होती है, ये भी राइट है। बहुवचन एक संख्या का बोध कराता है, तो आपको मालूम ही है कि बहुवचन एक नहीं अनेक संख्या का बोध कराता है, इसलिए ये रॉन्ग हो जाएगा। दूध शब्द का प्रयोग एक वचन में ही किया जाता है, ये राइट है। फिर इसके बाद देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा सदैव बहुवचन में आते हैं, तो नहीं, ये एक वचन में आते हैं, इसलिए ये भी रॉन्ग हो जाएगा। फिर देखिए, उचित विकल्प पर राइट चिन्ह लगाना है, तो माला का सही बहुवचन रूप है मालाएँ, तो इस तरह से आएगा ये यहाँ। फिर देखिए, चिड़िया का सही बहुवचन रूप है, तो चिड़िया का सही बहुवचन रूप है चिड़िया, तो आपका राइट आएगा ये यहाँ पर। फिर इसके बाद देखिए, शास्त्री जी महान व्यक्ति थे, <clears throat> यह वाक्य किस वचन में है? तो हम अच्छे से जानते हैं आदरार्थ बहुवचन में, बहुवचन तो है पर ये सम्मान देने के लिए बहुवचन लिखा गया। फिर देखिए, तितलियाँ शब्द सही, तितलियाँ शब्द का सही एक वचन रूप क्या होगा? तो सही एक वचन तितलियाँ शब्द का ये वाला तितली होगा। फिर देखिए, यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दे रखे हैं, तो आपको बताना है ये वचन का कौन सा रूप है, तो आपको अच्छे से मालूम है, एक है तो एक वचन हो जाएगा, ये तीन है तो बहुवचन हो जाएगा, एक है तो यहाँ एक वचन आएगा, ये चार है तो बहुवचन, ये एक है तो एक वचन और ये भी एक है तो एक वचन। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। और कॉपी के अंदर आपको केवल ये आगे से तीनों करने हैं, यानी क ख ग, केवल यही हम कॉपी पर करेंगे, बाकी सारा हमको केवल बुक में फिल करना है और उसके बाद आप इसे मेरे नंबर पर मुझे सेंड कर देंगे। Thank you.